और आईए अब 36 गड़ की बात करते हैं सीधे में लिए चलता हूँ आपको डेटा सेंटर मेरी सहयोगी शिरीन के पास और आकड़ों का जब पिटारा खुलेगा 36 गड़ की तस्वीर क्या नज़र आएगी शिरीन आपको बताएंगी तो आईए अब बात कर लेते हैं 36 गड़ की और 36 गड़ का अंकड़ा क्या है वो अंकड़ा जो बताएगा कि तस्वीर किस तरीके से साफ होती हुई वहां दिखाई दे रही है मेरे पीछे आप देख रहे हैं 36 गड़ का वधान सभा और यहीं किसे इजाज़त जनता अंदर जाने की देगी और किसे नहीं यह साफ हो जाएगा तो जल्दी से आप आकड़ों के तरफ बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आखर 36 गड़ में जो वधान सभा की 90 सीटे हैं उनकी तस्वीर किस तरीके से साफ होती हुई दिखाई देगी लेकिन पहले दक्षण रीजन का आप जड़ा हाल जान लीजे यह आपके सामने दे सीटे हैं और 12 सीटों की तस्वीर ये आपके सामने 45 पीसदी कोंग्ररस और बीजे पी 42 के साथ दूसर नंबर पर आप ज़रा इन्हें सीटों में convert करके आपके सामने रखते हैं वोट शेर के बाद देखें सीट भी आपके सामने हैं Congress पाथ से नौ सीटों पर कबजा करती दिखाई दे रही है तीन से साथ सीटे जो है वो बीजेपी के पास जाती दिख रही है और शुने से एक का जो आंकड़ा है वो अन्य के खाते में जाता दिख रही है तो कुलमिला कर बारा सीटों में से पांच से नौ पर बढ़त बताते हुए बनाते हुए यहां Congress जो है वो पहले नंबर पर दिख रही है और उसके ठीक पीछे तीन से साथ सीटे जो है वो बीजेपी के खाते में जा रही है तो यहां बाजी मारती हुई कह सकते हैं इन बारा सीटों का जो इस वक्त ये calculation निकल कर सामने आ रहा है वो यह कि पांच से डौ सीटे Congress को मिल सकती है दक्षिन रीजन 36 गड़ का और उसकी तस्वीर ये है अकलेश 36 गड़ की अगर बात की जाए तो उसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा नकसल प्रभावित इलाकों का है और आपको हम बता दे कि यहां पर Congress लीड लेती हुई नजर आ रही है बड़ी बात ये कि Congress के खाते में यहां 5-9 सीटे जा रही है बीजेपी 3-7 यानि कुल 12 सीटों में Congress यहां पर बढ़त में नजर आ रही है और 7 जो जिले है कोलिहा पर यहां पर विधान सभागी 12 सीटे आती है इसमें Congress लीड ले रही है बीजेपी पिछड गई है बीजेपी 3-7 हलाकि यह जो margin है यह बहुत बड़ा है 3-7 का और Congress की बात की जाए तो 5-9 और vote प्रतिशत भी हमने आपको बताया Congress के खाते में 45 प्रतिशत vote यहां पर जाता हुआ नजर आ रहा है बात्चित करने के लिए कई वरिष्ट पत्रकार मेरे साथ यहां पर मौझूद है उनसे मैं आपका परचे करवादू विनोद अगनिहोत्री जी मेरे साथ स्टूडियो में जूर चुके हैं बहुत बहुत स्वागत विनोद जी आपका दक्षनी रीजन की बात करो तो बिट्विन दा लाइंस आप कैसे पढ़ते हैं अगर कॉंग्रेस यहां लीड लेतीवी नसर आ रही है देखी यह तो परसप्सन पहले से ही है कि कांग्रेस जैसे इसके पहले भी जो भी ओपीर अन्पोलिया वहां से जो ग्राउंड संकेत आ रहे हैं तो वहां पर यह है कि बगेल जी की स्तिती ठीक है अच्छी है और बात तो यही हो रही है कि वो रिपीट करने जा रहे हैं जैसा कि आपने आंध्रा और तेलंगाना और मिजुरम के बारे में जो कहा था वही है लेकिन जो अभी आपने जैसा खुद भी कहा कि जो दिखाया है आपने आक्रे इसे मार्जीन इतना है कि अगर कहीं जैसे पांच से वो नव तक कांग्रेस को दिखा रहे हैं और 307 बीजेपी है तो यह फर्क इतना है कि लगता है कि लडाई बहुत एकतरफा नहीं है टफ है दो परसेंट का जो ओट शेयर आप दिखा रहे हैं अगर यह भी है हाला कि दो परसेंट का ओट सेयर भी काफी होता है तो यह है तो वही है जो अब तक का लोगों का मेजार्टी ओपीनियन जो रहा है कि वहाँ बगहेल मतलब रिपीट करते दिख रहे हैं लेकिन एक संकेत भी मिल रहा है कि बीजेपी इतनी कमजोर नहीं है एक संकेत के तौर पर हम इसे देखे हैं रामकरपाल जी जो कह रहे है कि बीजेपी कमजोर नहीं है लेकिन कॉंग्रेस लीड तो ले रहे है यह पाथ से नौ और तीन से साथ बीजेपी भारती इंता पार्टी को किसी भी प्रदेश में कमजोर मानना एक पूल होगी जहां पर सर्वेक्षन दिखा रहे हैं कि वो पीछे है उसमें भी यह मान लेना कि भारती इंता पार्टी कमजोर है वो निश्चित रूप से चुनाव हार जाएगी भारती इंता पार्टी ने चुनाव लड़ने का जो एक सिलसला एक तरीका विक्सित किया है वो भारत के चुनावी इतिहास में अगूत पूर्व है उसको श्रे जाना चाहिए जहां तक ये सीट और वोट का जो अभी जिसमें चर्चाव राम करपाल जी कर रहे थे अभी तक जितने भी बहुत मुद्दतों से मैं चुनाव सर्वेक चुड़ों के साथ जुड़ा रहा हूँ देखता रहा हूँ उन्हें समझ नहीं कोश्ट करता रहा हूँ प्रतिश बोट प्रश्चत को सीटों में बदलने की कोई भी अभी एक सिक्का बंद गड़ित या कोई सिक्का बंद प्रोध्योगी की विक्सित नहीं हुई है सभी एजेंसियां इसमें संकोच करती है और उसमें गरबडिया होती है इसलिए बहुत बड़ा भूल चूक का मार्जिन जो होता है वो बहुत बड़ा होता है इसलिए अब लोग प्रश्चत की उपर ज्यादा जोर्द है और सीटों की संख्या की उपर कम जोर्द है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढ़ाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं की बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे